दुबई की ऊंची ऊंची बिल्डिंगों का काला सच। नमस्कार, स्वागत है आपका हिंद भारत में। मैं हूं आपके साथ तनु शर्मा। दुबई एक ऐसा शहर है जिसके बारे में हमने जिंदगी में कई बार सुना होगा। कहा जाता है कि दुबई की ऊंची ऊंची बिल्डिंग लोगों को काफी अट्रैक्ट करती हैं। लोगों का मानना है कि यह दुबई एक ऐसा शहर है जो एक ग्लैमरस है और काफ़ी खूबसूरत है। इसमें रहने वाले लोगों की ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होगी और यही सब सुनकर हम मान लेते हैं कि वाकई दुबई एक बहुत खूबसूरत शहर है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे एक ऐसी सच्चाई जो दुबई के बारे में आपकी धारणा को बिल्कुल बदल कर रख देगी। दुबई में ऊंची ऊंची बिल्डिंग बनाने वाले मजदूरों का सच जानकर आप हैरान रह जाएंगे। आइए आपको रूबरू करवाते हैं एक ऐसी दुबई से जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा।
आपने दुबई की बड़ी बड़ी इमारतों को तो देखा ही होगा और देख के काफ़ी प्रभावित भी हुए होंगे, पर आप इसके पीछे की सच्चाई जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि इन इमारतों को आखिर किसने बनाया है? इन इमारतों को बनाने वाले मजदूर भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान से आते हैं और इनके साथ बहुत ही बुरा बर्ताव किया जाता है। दुबई की बड़ी बड़ी बिल्डिंग में काम करने वाले मजदूर कड़ी धूप में घंटों काम किया करते हैं और इनकी आय का 50% हिस्सा भी कंपनियां रख लेती हैं। दुबई की बड़ी बड़ी इमारतों में काम करने वाले मजदूरों का पासपोर्ट भी कंपनियां अपने पास ही रख लेती हैं। दुबई की बिल्डिंगों में मजदूरी करने वाले लोगों को तकरीबन एक कमरे में 10 लोगों को साथ रखा जाता है। इससे उन्हें बहुत परेशानी होती है, पर किस्मत के हाथों मजबूर ये लोग कुछ नहीं कर पाते, बस सहते रहते हैं। मजदूरों को तो समय पर खाना तक प्राप्त नहीं होता, क्योंकि कंपनी मजदूरों का पैसा काफी समय तक अपने पास रख लेती है। ऐसे जिंदगी जीने वाले लोग रहते हैं वहाँ।
कहते हैं कि चमक धमक वाले महलों के पीछे कई राज छुपे होते हैं और ये इस दुबई की हमारी इस रिपोर्ट से पता चलता है। दुबई की ऊंची ऊंची इमारतों के पीछे कई अमानवीय घटना छिपी हुई हैं। भारतीय मजदूर अपनी आंखों में एक सपना लेकर दुबई जाते हैं कि हम वहां पर खुश रहेंगे और हमारी ज़िंदगी एक बेहतर तरीके से चलेगी, लेकिन वहां पर जाने के बाद उनकी शुरू होती है दर्द भरी कहानी। और ये भी एक ऐसी कहानी होती है उन मजदूरों की जिनके बारे में कोई सुध लेने वाला भी नहीं होता है।
इस दुनिया में 3 तरह के दुबई हैं और ये तीनों ही एक दूसरे के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। यहाँ उन लोगों का दुबई है जो कि अपना देश छोड़कर यहाँ रहने आते हैं। दूसरा दुबई उन लोगों का है जो कि अमीरात के रहने वाले हैं और जिनके प्रमुख शेख मोहम्मद हैं। और इनके अलावा तीसरी तरह का भी दुबई है जिसमें इस शहर को बनाने वाले वे विदेशी लोग रहते हैं जो कि यहाँ किसी न किसी तरह से फंसे हुए हैं और यहाँ से निकल नहीं पा रहे हैं। यह लोग आपको सहज ही दिखाई नहीं पड़ते। आप उन्हें हर कहीं गंदगी भरी नीले रंग की वर्दियों में देखते हैं। इनके अफसर लोग इन पर चिल्लाते रहते हैं और ये अपराधियों की तरह चैन में बंधे किसी अपराधी गिरोह के लोग दिखाई देते हैं। लेकिन आपको इनको न देखने का प्रशिक्षण दिया जाता है। यह एक मंत्र है, शेख ने शहर बनवाया, शेख ने शहर बनवाया। लेकिन मजदूर कैसे मजदूर? दुबई बनाने वाले लाखों मजदूरों को प्रत्येक शाम को उनके निर्माण स्थल में बसों में भरकर एक बड़े कंक्रीट के जंगल में पहुंचाया जाता है, जो कि शहर में 1 घंटे की दूरी पर है। यहाँ इन सबको मुर्गियों के दड़बेनुमा कमरों में भर दिया जाता है। कुछ वर्षों पहले तक यह हालत थी कि इन लोगों को जानवरों को ले जाने वाले ट्रकों में ले जाया जाता था, लेकिन क्योंकि विदेशी लोगों की नज़रों में यह बात बुरी लगती थी, इसलिए इन लोगों को छोटी धातुओं की बसों में लाया और ले जाया जाता है, जो कि मजदूरों को रेगिस्तान की गर्मी में ग्रीन हाउस की तरह लगती है। इन मजदूरों के शरीर में इस तरह पसीना निकलता रहता है कि मानो स्पंज को धीरे धीरे निचोड़ा जा रहा हो। मलबे के पैबंद लगी मीलों तक एक जैसी कंक्रीट इमारतों को सोनापुर का नाम दिया गया है। इसका अर्थ होता है सोने का शहर। लेकिन यहाँ करीब 3 लाख लोगों को ठूस ठूस कर रखा जाता है। वहाँ के मजदूरों के शरीर से पसीने और नाली में बहने वाले गंदे पानी की तेज गंध आ रही होती है। लोग घुटनों के बल चारों ओर बैठ जाते हैं। वे अपने साथ होने वाले व्यवहार को सुनाने के लिए किसी को भी सब कुछ बताने के लिए तैयार हैं। दुबला पतला 24 वर्ष का साहिनाल मुनीर बांग्लादेश के डेल्टा इलाके का रहने वाला है। वह कहता है कि यहाँ तक आपको लाने के लिए वे कहते हैं कि दुबई स्वर्ग है, लेकिन जब आप यहाँ आते हैं तो महसूस करते हैं कि आप नर्क में आ गए हैं। 4 वर्ष पहले दक्षिणी बांग्लादेश में साहिलनान के गांव में एक रोजगार दिलाने वाला एजेंट आया था। उसने गांव के लोगों से कहा कि वहां पर वे लोग निर्माण स्थलों पर मात्र 9 बजे से 5 बजे तक काम करके एक महीने में 40,000 टका यानी 700 पाउंड कमा सकते हैं। विशेष रूप से बनाए गए श्रम शिविरों में रह रहे इन मजदूरों की जिंदगी लगातार चलते काम के बीच ही फंसकर रह गई। पिछले दिनों इन सब के बीच अरुमुगम वेंकटेशन ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। दुबई के बाहरी इलाके में एक भीड़ भरे मकान में रहने वाले इन मजदूरों में से एक अवधेश भी है।
25 वर्षीय वेंकटेश की मौत ने उसे हिलाकर रख दिया। वेंकटेशन के बिस्तर पर पड़े उसके टूटे फूटे सूटकेस और दूसरे सामान को दिखाते हुए वो बताता है कि मैं शाम में 7:30 बजे काम से लौटा तो कमरा बंद था। जब हमने कमरा खोला तो उसमें अंधेरा था। मैंने वेंकटेशन को आवाज लगाई, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। तभी मैंने उसका शरीर लटका हुआ देखा। उसके घुटने जमीन पर लगे हुए थे और उसकी गर्दन टूट चुकी थी। दक्षिण एशियाई में हजारों मजदूर हर साल दुबई आते हैं। वेंकटेशन को भारत में एक कंपनी वहां ले गई थी, जो दुबई की एक निर्माण कंपनी को मजदूर उपलब्ध करवाती है। वेंकटेशन खाड़ी में काम और रहने के लिए इस कंपनी पर निर्भर था और कंपनी के श्रम शिविरों में रहता था। 9 कमरों के श्रम शिविर में लगभग 85 लोग रहते हैं। एक कमरे में 8 से 12 लोग सोते हैं। शौचालय या स्नान घरों का इस्तेमाल 25 मजदूर मिलकर करते हैं। नए के बराबर सुविधाएं होते हुए भी वेंकटेशन जैसे लोग यहाँ सिर्फ पैसों के लिए खिंचे चले आते हैं। निर्माण कार्य में लगे मजदूरों को भारत में मिलने वाले पैसों की तुलना में यहाँ 10 गुना ज्यादा पैसा मिलता है, जिससे भारत में उनका परिवार चलता है, घर बनता है और उधार भी चुकता होता है। दुबई में व्यापार बेशक लगातार बढ़ रहा हो, लेकिन अवधेश बताते हैं कि उन्हें अगस्त महीने से ही वेतन नहीं मिला और उसके कई साथी तो बिना वैध कागजों के ही रह रहे हैं। अपने एक साथी के बारे में अवधेश ने बताया कि उसने अपने वीजा की अवधि नहीं बढ़वाई है और अब वह गैर कानूनी तरीके से रह रहा है। ऐसा भी सामने आया कि कई कंपनियां मजदूरों के पासपोर्ट अपने पास रख लेती हैं ताकि वे घर नहीं लौट पाएं। वेंकटेशन ने दुबई आने के लिए काफी ऊंची ब्याज दर पर उधार लिया था। वह 6 सदस्यों वाले परिवार का अकेला कमाने वाला सदस्य था। उसके साथ ही मुझे एक पत्र की फोटोकॉपी दिखाते हैं जिसमें आत्महत्या से पहले वेंकटेशन ने लिखा था। उनके अनुसार वेंकटेशन ने आत्महत्या इसलिए की क्योंकि वह उधार की रकम नहीं चुका पा रहा था। वेंकटेश और उसके साथियों को दुबई लाने वाले कंपनी के प्रबंधक रेगिस जोन से जब मजदूरों को वेतन न दिए जाने के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि कंपनी पिछले 1-1.5 साल से बुरे आर्थिक दौर से गुजर रही है, लेकिन हमने मजदूरों को कहा है कि उन्हें वेतन जरूर दिया जाएगा। कुछ दिन पहले ही हमने उन्हें 2 महीने का वेतन देने की पेशकश की है। जोन ने माना कि कंपनी सभी मजदूरों के पासपोर्ट अपने पास रखती है, हालांकि ऐसा करना गैरकानूनी है। दुबई में हड़ताल करना भी गैरकानूनी है, जिसका मतलब है कि जोन की कंपनी के मजदूरों को वेतन और घर लौटने के कागजातों के बिना भी काम करने को कहा जाता है।
लेकिन जोन का मानना है कि ये बेगारी नहीं है। जोन का कहना है कि मैं आपको वो कागजात दिखा सकता हूं जिन पर मजदूरों ने यहां आने से पहले हस्ताक्षर किए थे। इन कागजों में घंटों के हिसाब से मिलने वाले वेतन और यहाँ लागू होने वाली शर्तों के बारे में लिखा है। वो अपनी इच्छा से इन कागजातों पर हस्ताक्षर करते हैं और उसके बाद ही हम वीजा की प्रक्रिया शुरू करते हैं। जोन ने इस बात से इनकार किया कि मजदूरों को उनकी इच्छा के खिलाफ इस देश में रखा जाता है। उन्होंने आगे कहा कि कंपनी मजदूरों को बकाया वेतन के भुगतान के लिए काफी प्रयास कर रही है। जोन का कहना है कि केवल 2 महीनों का ही वेतन रोका गया है और हाल ही में मजदूरों को कंपनी की खराब आर्थिक स्थिति के बारे में बताया गया है। लेकिन अवधेश का कहना है कि वेंकटेशन की मौत के बाद कई मजदूर अपने करार खत्म करके घर वापस लौट जाना चाहते हैं।
दुबई में रहने वाले अवधेश ने कहा कि जब मैं दुबई नहीं आया था तो मैंने दुबई के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था कि दुबई बहुत खूबसूरत है, लेकिन जब मैं यहाँ आया तो मुझे दुबई से नफरत हो गई और मैं यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं रहना चाहता और मेरा परिवार भी यह चाहता है कि मैं वापस आ जाऊँ। हमारे इस रिपोर्ट में फ़िलहाल इतना ही। आप देखते रहिए हिंद भारत।
खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ये बेल आइकन जरूर दबाएं।